स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे Panspermia के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए ये है क्या। तो ये एक हाइपोथेसिस है, थ्योरी नहीं है। ये समझना बेहद ज़रूरी है कि ये एक बस समझिए गेस वर्क में, अभी ये प्रूव नहीं हुआ है। तो इसके हिसाब से हिसाब ये कि लाइफ जो है स्टार्ट धरती पे नहीं हुआ है, कहीं और से धरती में आया, चाहे वो कॉमेट हो, चाहे वो कुछ डस्ट क्लाउड हो या कुछ भी हो, मतलब धरती में लाइफ सीड किया गया है। और अगर ये बात सत्य साबित होती है, सही साबित होता है, तो इसका मतलब कि हम सब लोग का ओरिजिन जो है धरती पे नहीं हुआ है। आ, ये मतलब समझिए हम लोग हम लोग खुद ही एलियन हैं, इस प्लेनेट पे हम लोग खुद ही एलियन बन जाएंगे अगर ये प्रूव होता है तो। तो सबसे पहला लोग के मन में सवाल आएगा कि इसको एवोल्यूशन के कंपेयर में कैसे देखा जाए। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। एवोल्यूशन एक प्रूवन थ्योरी है, प्रूव किया जा चुका है, चाहे वो फॉसिल रिकॉर्ड हो, चाहे वो डीएनए रिकॉर्ड हो, चाहे जितने भी हम लोग मेथड टेस्ट सब कर सकते थे, सब प्रूव हो चुका है। अब उसको बस हम लोग समझिए रिफाइन कर रहे हैं। तो वहाँ पे ये समझिए उसको इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि एवोल्यूशन ए बायोजेनेसिस नहीं एक्सप्लेन करता है। यानी कि नॉन लिविंग से लिविंग के बीच का जो जंप है, जिसे हम लोग ए बायोजेनेसिस कहते हैं, ये जंप का काम नहीं है एवोल्यूशन को एक्सप्लेन करना। ये जंप कैसे हुआ एवोल्यूशन का डिपार्टमेंट। एवोल्यूशन का है कि आप लाइफ स्टार्ट कर लिए, ठीक है, आपके पास एक सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म आ गया, वहाँ से गाड़ी आपके आगे कैसे खुली वो डिपेंड मतलब डिफाइन करना है। यानी ऐसा समझ लीजिए कि आप शहर बना लिए तो शहर का बिजनेस कैसे होगा वो डिफाइन करता है। तो यही समझिए कि ओरिजिन और ग्रोथ दो अलग अलग चीज़ है। ओरिजिन के बारे में एवोल्यूशन का कोई लेना देना नहीं है। ग्रोथ के बारे में यानी कि एक प्राइमेटिव स्पीसीज से लेकर एक ह्यूमन एडवांस स्पीसीज तक या बर्ड के अलग अलग वेरिएशंस निकलना, ये सब एक्सप्लेन करना एवोल्यूशन का काम है। तो ये बस समझिए कि अगर ये सब हाइपर ये बात सही साबित हो जाती है तो हिसाब ये होने वाला है कि हम लोग का स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो जो हम लोग कह रहे हैं ना कि प्राइमोर्डियल सूप, वो कहीं और चला जाएगा, उसमें थोड़ा और टाइम ऐड हो जाएगा या टाइम घट जाएगा, डिपेंड करता है किस तरह का डेटा सा, सामने आता है, लेकिन इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ये बस समझिए कि क्लास वन से पहले आप कहाँ पढ़े थे वो बदल जाएगा। अब बात करते हैं क्या इसका कोई Evidence है कि बस हवा में उड़ रहे हैं। तो हिसाब में ये समझिए कि डेटा पॉइंट्स हैं खूब सारे, समझिए Evidence हिंट के तौर पे हैं। जैसे कि सबसे बड़ा है कि बहुत सारा पत्थर जो है इंटरप्लानिटरी जर्नी कर सकता है, यानी कि जैसे धरती पे बहुत सारे पत्थर हैं जिसमें कोई चांद का है, कोई मार्स का है, ये सब मिल चुका है। और ये रैंडमली जब बाद में अच्छे से स्टडी करने लगे, अच्छे से कैटलॉगिंग करने लगे, पता चला ये कॉमन बात है, मतलब समझिए हर साल कुछ ना कुछ आके गिरते रहता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो इससे तो पहले एक डेटा आ गया कि पॉसिबल तो है, मतलब एटलीस्ट सोलर सिस्टम के अंदर पॉसिबल है, चलो ठीक है, एक डेटा पॉइंट आता है। दूसरा, जब भी बिग इंपैक्ट होता है, यानी कि कोई भी प्लैनेट है, प्लैनेटॉइड है, उस पर कोई बहुत बड़ा चीज़ अगर हिट करता है तो ये सब जितनी एनर्जी डंप करता है सरफेस पे, वो एनर्जी इतना होता है कि उसके जो पार्टिकल्स निकल रहे हैं या रॉक्स निकल रहे हैं वो आराम से इजेक्ट हो सकते हैं उस प्लैनेट के ग्रेविटेशनल वेल से, यानी कि धरती पे भिड़ा, धरती का ग्रेविटेशनल वेल जो है, यानी जो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का जो वेल है, इससे बाहर निकल सकता है, मतलब वो ऑर्बिट करने लगे या किसी और ट्रेजेक्ट्री पे चला जाए, तो ये होना पॉसिबल हो जाता है। और दूसरा ये समझिए, ये तो प्रूफ तो और पे आ ही चुका है कि ये पत्थर सब मिल रहे हैं। और फिर हुआ मुआ जब अभी रिसेंटली हुआ तो ये एक पहला ऑब्जेक्ट मिला जो इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट है। हम लोग अभी तक जितना डेटा कलेक्ट कर रहे थे उसके हिसाब से था कि सोलर सिस्टम इधर से उधर होता रहता है, ये एक सीधा सीधा आ गया जो इंटरस्टेलर के लेवल से आया था। तो ये सारा एक प्रूफ दे रहा है कि आ, मतलब अगर जो हम लोग सोलर सिस्टम को देखते हैं तो एक तौर से स्टैटिक देखते हैं कि सोलर सिस्टम यहाँ है, लेकिन ये सारे डेटा पॉइंट दिखाते हैं कि नहीं, मिक्स हो रहा है, बहुत धीरे धीरे हो रहा है, ऐसा नहीं कि रोज़ हो रहा है, लेकिन हो ज़रूर रहा है। और बहुत अच्छे चांस है कि अभी भी सोलर सिस्टम में कई सारे और इंटरस्टेलर रॉक हैं जिसको हम लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पाए हैं या जिसकी ट्रेजेक्टरी को मैप नहीं कर पाए हैं, बहुत आराम से हो सकता है। लेकिन यही बात समझिए कि मतलब ये हम लोग का माइंड खोल दिया कि ये चीज़ नॉर्मल है सोलर सिस्टम के लिए। समझिए हम लोग का कैमरा का मेगापिक्सल उतना हाई नहीं था, अब जब हाई हो गया तब ले लिए तरीके, ये मतलब एक नॉर्मल चीज़ है, ये होता रहता है। तो Evidence इसी से थोड़ा सा माउंट अप हो रहा है कि थोड़ा सा एक तो ये आ गया कि फिजिकल मतलब समझिए ट्रांसपोर्ट कैरियर हम लोग को दिख गया। अब बात करते हैं ऑर्गेनिज्म के बारे में, क्योंकि पत्थर अलग बात होती है, एक ऑर्गेनिक लाइफ को इधर से उधर करना वो अलग बात होता है। तो हिसाब ये समझ में आता है कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हमारे पृथ्वी में पाए जा रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा Hardy होते हैं, जिसमें एंडोलिथिक जो एक आ, मतलब समझिए पूरा सब कैटेगरी है स्पीशीज़ का, ये पत्थर के अंदर रहते हैं। ये बात आप सही है, पत्थर के अंदर लिविंग क्रीचर रहते हैं। मतलब ऑब्वियसली मतलब बड़ा नहीं, माइक्रोबियल लाइफ ही कहा जाएगा, जिसे आपको माइक्रो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखना पड़ेगा। और बहुत सारा ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो इस इस जगह पे पाए जाते हैं जहाँ पे हजम नहीं होता, चाहे वो हॉट स्प्रिंग हो, चाहे सल्फर का माइन हो, मतलब ऐसे ऐसे जगह पे जहाँ पे नॉर्मल ऑर्गेनिक लाइफ जिसे आप और हम जानते हैं वो नहीं टिक पाएगा, बहुत सारे ऑर्गेनिक लाइफ इवॉल्व हुए हैं जो उसी सबको हैंडल कर लें। तो ये सब बहुत टिकाऊ ऑर्गेनिज्म है। मतलब कि जब आप बात कर रहे हैं कि प्लानट पर कुछ भिड़ा, वो बहुत हाई एनर्जी इंपैक्ट है, वो उस इंपैक्ट से बहुत सारा चीज़ तो सीधे सीधे स्वाहा हो जाएगा। लेकिन ये सारे कैटेगरी जो है हम लोग को लाइफ मिल रहा है, जिसको अभी हम लोग स्टडी कर रहे हैं, इसमें पता चल रहा है कि बहुत सारी लाइफ फॉर्म उस तरह के हाई इंपैक्ट सिनेरियो को बर्दाश्त कर सकता है। और जो चीज़ पत्थर के अंदर है, मान लीजिए एक बड़ा का बड़ा बहुत बड़ा इंपैक्ट हुआ और पूरा का पूरा पहाड़ ही इजेक्ट हो गया, जो कि कॉमन बात है, कोई बड़ी बात नहीं होगी, कॉमन बात है, पहाड़ ही इजेक्ट जैसे हो जाता है। तो उस केस में अगर मान लीजिए पहाड़ के अंदर किसी रॉक में अगर कोई लाइफ फॉर्म है तो वो तो चला है, उसको बस एक वो जोर का झटका जी फोर्स लगा, लेकिन उससे ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। अब बोलेंगे जो एटमोसफेयर उसको जो पिघलाएगा, अगेन पहाड़ था तो पहाड़ को पिघलाते पिघलाते अंदर कुछ होने वाला नहीं है। फिर जब वो री एंट्री करेगा किसी दूसरे प्लानट के अंदर, उसमें भी वही होगा कि अंदर उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला। फिर आप बोलोगे कि वॉइड में, यानी कि जब दो प्लैनेट्स के बीच के स्पेस में जब रहेगा, जिस टाइम खूब रेडिएशन बम्बार्डमेंट होगा, पत्थर के अंदर है, कुछ नहीं होने वाला। तो ये सबसे हम लोग को एक डेटा पॉइंट मिल रहा है कि हमारे पास ट्रांसपोर्ट कैरियर दिखा, दूसरे ऐसे लाइफ फॉर्म दिख रहे हैं जो मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, और इसमें बहुत सारे आ, मतलब समझिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो शॉर्ट टर्म में प्लैनेट हॉपिंग को अभी आराम से हैंडल कर सकते हैं। जैसे कि मतलब एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट के जाने के लिए आपको वैक्यूम से जाना पड़ेगा, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये आराम से क्रॉस कर सकते हैं, मतलब बिना ऊपर गए ये क्रॉस किया जा सकता है, लेकिन वो हाइबरनेशन में चले जाएंगे और उनको फिर समझिए एक थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा रिच एनवायरनमेंट चाहिए ताकि वो दोबारा रीजनरेट हो सके, लेकिन ये पॉसिबल हो जाता है। तो समझिए हम लोग पास ये दो कोर Evidence आ रहा है। पहला, पत्थर का ट्रांसपोर्टेशन हम लोग को दिखने लगा, इंटरस्टेलर ट्रांसपोर्टेशन दिखने लगा। फिर हो गया कि ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो अगर ये सब पत्थर में होते तो एक जगह से दूसरी जगह जा सकते थे। इसी से ये हाइपोथेसिस आगे आ रहा है। अब बात करते हैं, ये इसका फाइनल चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि ये Unknowable के क्लासिफिकेशन में आता है, यानी कि आ, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना पॉसिबल अभी नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें वेरिएबल्स बहुत ज़्यादा है। ये आ, मतलब ऐसा सवाल हो जाएगा ना कि find x if a plus b plus c plus c plus alphabet equals that, इसलिए आप नहीं बता पाओगे कि बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स है, आप गेस नहीं कर सकते। तो इसी केसेस में आ, नहीं हम लोग पता कर सकते। लेकिन क्या अगर कोई प्रूफ मिलेगा तो कैसा मिलेगा? तो प्रूफ के तौर पे अगर मान लीजिए डीएनए, जिस तरह का हमारा डीएनए, इस तरह का डीएनए का लाइफ फॉर्म सोलर सिस्टम में कहीं और मिल जाता है, जैसे कि मार्स में मिल जाए, जैसे मान लीजिए हम लोग जैसे और एडवांस एक्सपीडिशन भेजने लगे और वो वहाँ जाकर मिले ली तेरी, तो अलग तरह का लाइफ फॉर्म है, लेकिन उसका कोर लॉजिक जो है वो डीएनए बेस्ड है जैसे हम लोग का है। तो समझ में आ गया कि अरे हम लोग से यहाँ से हॉपिंग होना पॉसिबल है। या मान लीजिए यूरोपा में जाते हैं, यूरोपा में कोई लाइफ फॉर्म मिल जाता है जिसका कोर आर्किटेक्चर थोड़ा हद तक मैच करता है अर्थ से, तो समझ में आ जाएगा कि कोई चीज़ था जो इंटरगैलेक्टिक तौर पर सीडिंग किया, सीडिंग किया as in like natural process से ये होना पॉसिबल हो जाएगा। तो ये सब के ना हो मान लीजिए, तब तक ये हाइपोथेसिस रहेगा, क्योंकि बिना उस डेटा पॉइंट के, हार्ड सॉलिड डेटा पॉइंट के नहीं हम लोग इसको प्रूव कर सकते। जैसे कि फॉसिल रिकॉर्ड के बिना इसको प्रूव करना, क्या बोलते हैं, एवोल्यूशन को प्रूव करना बहुत मुश्किल हो जाता है, वैसे ही इसमें भी होगा। और ये समझिए कि अगर ये नहीं होता, मान लीजिए हम लोग को बहुत पूरा अच्छे से कल को हम लोग सोलर सिस्टम जो है काफ़ी ग्रो कर जाता है, हम लोग हर प्लानट को, हर मून को, हर एस्ट्रॉइड को स्टडी करने लगे, जैसे कि एक्सपेंस टीवी शो में दिखाया गया था, और उसके बाद में हम लोग को कोई Evidence नहीं मिलता, तो क्या इसका मतलब है कि ऐसा कभी हो ही नहीं सकता? नहीं, इसका मतलब है यहाँ नहीं हुआ, कहीं और हो सकता है, किसी और सोलर सिस्टम में हो सकता है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है, इसीलिए इसे Unknowable के कैटेगरी में डाला जाता है, क्योंकि आपको पूरा यूनिवर्स का डेटा पॉइंट चाहिए तब जाके आप इसका हाँ या ना में जवाब दे सकते हैं, उससे एक इंच पहले तक आप इसका जवाब नहीं दे सकते। फिर ये समझिए, और ये क्वेश्चन को ऑलमोस्ट उसी कैटेगरी में डाल सकते हैं कि एलियंस हैं कि नहीं, क्योंकि एलियंस के केस में हम लोग सिर्फ एक एलियंस को पकड़ सकते हैं जो एडवांस मतलब रेडियो technology का इस्तेमाल कर रहे हैं और प्लस हमारे रेडियो रीच में है। यानी कि मान लीजिए अभी इस समय, जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, उस समय दूसरी गैलेक्सी में कोई एलियन है, वो धरती की तरफ सिग्नल भेजा, वो सिग्नल को आने में कुछ मिलियन साल लगेंगे, तो हिसाब ही नहीं बनता कि हम लोग उसको डिटेक्ट कर सकते, सवाल ही नहीं है, डिस्कशन ही नहीं करना। तो वैसे ही समझिए कि हो भी सकता है तो भी हम लोग नहीं जान पाएंगे, ये उसी कैटेगरी में आता है। और फिर आप बोलेंगे तो इस पे लोग रिसर्च क्यों कर रहे हैं, तो ये समझिए कि कौन लोग कर रहे हैं उनको समझिए, इन पे बायोलॉजिस्ट काफ़ी रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि बायोलॉजी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है बायोलॉजी को समझना, अर्ली लाइफ फॉर्म को समझना। मान लीजिए उससे हम लोग को नहीं पता चलता कि लाइफ धरती में स्टार्ट कैसे हुआ, लेकिन उसका एक दो और इंपॉर्टेंट स्टेप समझ में आ जाएगा। और कल को हमारे मतलब जो हमारे आने वाले टाइम में जनरेशन होगी वो उसको उसका इस्तेमाल करके कुछ कंप्लीट कर लेगी। तो वैसे समझिए कि हम लोग को जैसे टार्डिग्रेड इतना Hardy क्रीचर होता है नहीं पता था, जब इस पर खुदाई करते रिसर्च करते करते कहते बोले ले तेरी तो ये हाइबरनेशन पीरियड में सीधे सीधे हार्ड वैक्यूम बर्दाश्त कर सकता है और बहुत हाई लेवल का रेडिएशन इन्वायरमेंट भी हैंडल कर सकता है। बहुत हाई लॉन्ग टर्म नहीं कर पाएगा लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए कर सकता है। फिर जो जो माइक्रोब्स हैं जो पत्थर के अंदर रह जा रहे हैं वो भी काफ़ी टिकाऊ है, हष्ट पुष्ट टिकाऊ है। तो ये सब बायोलॉजी के लिए अंडरस्टैंडिंग के तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब जितना सीखेंगे समझेंगे उतना अच्छे से हम लोग को लाइफ की मैकेनिज्म समझ में आएगी और वो प्राइसलेस है। तो इसीलिए ये ऐसे रिसर्च के तौर पे देखिए कि कौन लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या फ़ायदा हो रहा है, बाकी आम लोगों को इससे कोई खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और इसका अगर पूरा टीवी शो देखना तो एक्सपेंस में यही था कि एक एक्स्ट्रा स्टेलर ऑब्जेक्ट आके मतलब बायोलॉजिकल मटेरियल सोलर सिस्टम के अंदर ले आता है। तो वही समझिए कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इसकी बहुत ज़्यादा भावनाओं में ना बहें, क्योंकि ये Unknowable है। जब तक हम लोग पूरा ब्रह्मांड का स्टडी नहीं कर लेते या मतलब डीएनए का कोई एग्जैक्ट डेटा पॉइंट मिल जाता है यूरोपा पे, मार्स पे या कहीं और पे कि नहीं यहाँ नहीं होना चाहिए था लेकिन है, तब हो जाएगा कि नहीं नहीं ये Panspermia से ही ये हो सकता था। तो ये था मेरा छोटा प्रेजेंटेशन Panspermia के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट नीचे पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।